गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है फिफ्टीन नवंबर और भाई दूज है, तो सभी के लिए हैप्पी भाई दूज। एंजॉय करते रहिए, मस्ती करते रहिए और पढ़ाई करते रहिए। आज का हमारा एडिटोरियल है ब्रिज टू नोवेयर। ब्रिज का मतलब गैप भरने से होता है, या फिर जो दो जगह होती है उनके बीच में नदी अगर जा रही है तो पुल बना देते हैं, उसको बोलते हैं हम ब्रिज। ब्रिज टू नोवेयर यानी कहीं भी कोई भी गैप नहीं भर रहा है। किस चीज़ की बात कर रहे हैं और किस पे लिखा हुआ ये एडिटोरियल है। एडिटोरियल दो देशों के बीच में जो अभी झगड़ा चल रहा है, कौन कौन सा मैं लिख देता हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। एक इजराइल है और एक पैलेस्टाइन है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये देखिए, ये दो देश हैं, इनके बीच में लड़ाई झगड़ा चल रहा है। मैं आपको मैप के जरिए बताने वाला हूँ यहाँ पर कि इन दोनों में झगड़ा क्यों चल रहा है और आपको बहुत अच्छे से समझ आने वाला है पूरा का पूरा एडिटोरियल। फिलहाल तो हम झगड़े के बारे में नहीं बात कर रहे क्यों चल रहा है, हमारा मेन मकसद यहाँ पे इसका एडिटोरियल में क्या लिखा हुआ है रीडिंग स्किल को बढ़ाने से है। क्लियर है। फिलहाल हमारे पास इस वाली जो एडिटोरियल है इसमें जो वोकैब लिखी हुई है वो मैंने यहाँ पे लिख दी है। लगभग आठ दस वर्ड हैं और काफ़ी अच्छे वर्ड हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पर आपको सीखने को मिलने वाला है English is a tool that can use, you will amuse with creativity and curiosity. अगर थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखाते हैं तो इंग्लिश एक ऐसा टूल है जिसे यूज करके आप अम्यूज कर सकते हो, अपने आप को एंटरटेन कर सकते हो, बशर्ते आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। ठीक है, फिलहाल देख लेते हैं, मैंने कुछ वर्ड यहाँ दे रखे हैं, आठ वर्ड और इक्यूज के रूप में आप लेके चलिए। मैं देखना चाहता हूँ कि आपको आठ में से कितने वर्ड आपके आते, आपको आते हैं। मुझे ज़रूर कमेंट करना है कि आपको कितने आते हैं। ठीक है, फिलहाल पहला वर्ड है नोवेयर। नोवेयर का मतलब कहीं नहीं। क्या होता है? कहीं नहीं, नॉट एनीवेयर. क्लियर है। दूसरा वर्ड है आर्टिकुलेट, बहुत ही अच्छा वर्ड है और कई बार आया हुआ है। इसका मतलब सुस्पष्ट होता है, साफ साफ बोलना होता है, स्टेट क्लियरली या कि मेंशन क्लियरली जिसको हम कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आइडेंटिकल। आइडेंटिकल का मतलब होता है एक जैसा या सेम, एग्जैक्टली अलाइक, बिल्कुल सेम होना, ठीक है, जिसको हम रेप्लिका भी बोल सकते हैं। फ्लैटेन का मतलब मंद करना होता है, पूरी तरह से हरा देना होता है। लोअर द पिच जिसको बोलते हैं, मेक फ्लैट भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, इसके ही मीनिंग है। एग्जर्ट का मतलब काफ़ी बार आया हुआ वर्ड है ये और मालूम होना चाहिए, जोर लगाना, प्रयास करना, put to use, make great effort बोल सकते हैं हम। क्लियर है। नेक्स्ट वर्ड है स्टैंड बाय, ये भी काफ़ी बार आया हुआ है। इसका मतलब होता है समर्थन करना, समीप खड़े रहना, ध्यान रखना। Be available for a certain function, मतलब थोड़े किसी काम के लिए आप क्या है वहाँ पे हमेशा उपस्थित रहें या सपोर्ट करें, सिंपल सी बात। रिप्राइजल भी आया हुआ है, इसका मतलब होता है बदला, प्रतिशोध, रिटेलिएटरी एक्शन जिसको हम बोलते हैं। क्लियर, ये भी आया हुआ है। नेक्स्ट है एल्विएट, ठीक है, क्या है एल्विएट? ये भी काफ़ी वर्ड आया हुआ है काफ़ी बार और इसका मतलब होता है कम, प्रोवाइड फिजिकल रिलीफ या मेक ईजियर, किसी को सरल कर देना या किसी को रिलीफ दे देना, एल्विएट कहलाता है। ठीक है, फिलहाल आठ वर्ड थे, आठ वर्ड में से आपको कितने वर्ड आपको याद थे, सिक्स या सेवन?
ठीक है, जो भी रहा है आपका स्कोर, अगर आपको आते हैं तो समझ लीजिए पढ़ाई सही चल रही है, अगर नहीं आते हैं तो थोड़ी सी कोशिश और कीजिए। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो आप उसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब हम प्रीवियस ईयर, जो प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस थे, मैंने यहाँ पर मैं डेली डिस्कस करता हूँ, क्विज के रूप में देता हूँ, वो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। कल या परसों के वीडियो में जो भी आपको रहा हो, इसमें वन वर्ड दे रखा था मैंने। देखिए हमारे पास वन वर्ड क्या दिया था मैंने कि one who helps the needy and helpless, एक ऐसा व्यक्ति या ऐसा कोई जो हेल्प करता हो नीडी व्यक्ति की जिसको ज़रूरत हो या मजबूर हो उसकी मदद करे, तो उसको हम क्या बोलेंगे। चलो मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, सारे के सारे वर्ड मैं बताता चलता हूँ। पहला वर्ड है ईगोइस्ट, ठीक है, या ईगोटिस्ट बोल दीजिए, इसको बोलते हैं, मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पे अहमवादी। अहमवादी होता क्या है? जो अपने बारे में सोचे, सेल्फ सेल्फ सेंटर्ड हो, मैं लिख देता हूँ क्या करे, जो अपने विषय में सोचे, अपने ही बारे में सोचे, उसको ईगोटिस्ट बोलते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड है हाईब्रो। हाईब्रो बोलते हैं जो बहुत ही एजुकेटेड और कल्चर्ड व्यक्ति हो। क्या हो? हाईली, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, एंड कल्चर्ड पर्सन, ठीक है, क्लियर है। अब बात आती है नोवाइस। नोवाइस क्या होता है? नोवाइस का मतलब नौसिखिया टाइप का व्यक्ति होता है जो नया नया हो किसी भी चीज में, ठीक है, जिसको हम ग्रीन पर्सन बोल सकते हैं। ये ईडियम में कई बार आया हुआ वर्ड है, ठीक है। ग्रीन का मतलब क्या होता है, क्लियर, जो नया हो, समवन हु इज न्यू, इस तरह से। अब आता है सेमेरिटन। सेमेरिटन का मतलब होता है जो दूसरे की मदद करता हो। क्या करता हो, या मैं लिख देता हूं मुसीबत में मदद करता हो, में मदद करने वाला। अब आपको ईजिली पता चल गया होगा कि इसका कौन सा आंसर है। बात हेल्प की आ रही है, नीडी पर्सन की हेल्प की बात आ रही है, तो सेमेरिटन ही होगा और कोई आंसर नहीं हो सकता। फिलहाल ये चारों वर्ड थे, मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए, आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन आपके कल का जो असाइनमेंट है वो है क्यूपिडिटी। क्यूपिडिटी का एंटोनिम बताना है और साथ ही साथ आपको चारों वर्ड के मीनिंग भी बताने हैं। हालांकि कम्युनिटी में मैंने डाल रखा है और आपको इंस्टा पे भी डाल रखा है, कहीं भी जा कर के आप देख सकते हैं, ठीक है, इसका आंसर कर सकते हैं। लेकिन आंसर जरूर कर दिया करो ताकि आप लोगों को ना कनेक्टिविटी बनी रहे। अगर लोग, आप लोग जितना ज़्यादा कनेक्ट रहेंगे उतने ही नए नए वर्ड सीख पाएंगे, ठीक है। ये चीज़ बाय प्रैक्टिस से आती, एकदम नहीं आती, बट आपको एंटरटेन करने के लिए ना इंग्लिश को थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, तभी मज़ा आएगा, वरना तो अदर सब्जेक्ट में जो आपको अच्छे लगते हैं उसी में ही इंटरेस्ट आएगा। बट सिलेक्शन ऐसे नहीं होता, सिलेक्शन लेने के लिए आपको सारे सब्जेक्ट पे कमांड होना ज़रूरी है। क्लियर? अच्छा, देख लेते हैं ब्रिज टू नोवेयर, कहीं भी गैप भरा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। India should be forceful, India को थोड़ा सा ना फोर्सफुल होना चाहिए। इन आर्टिकुलेटिंग, आर्टिकुलेटिंग का क्या मतलब बताया था मैंने, सुस्पष्टवादी, ठीक है, यानी कि जो क्या रहे एकदम स्पष्ट बोल दे, क्लियर बोल दे उसको, यानी इंडिया को ना स्पष्टवादी बनना चाहिए। इट्स, इंडिया का पसेसिव केस इट्स है, इस पोजीशन ऑन गाजा, कि इंडिया की पोजीशन क्या है गाजा को लेकर के, किसको, गाजा को लेकर के। इंडिया को इस मामले में ना थोड़ा सा स्पष्टवादी होना चाहिए, एकदम क्लियर बोलना चाहिए। क्लियर है? अब मैं थोड़ा सा मैप दिखा देता हूँ। ये देख रहे हैं आप, ये है गाजा का एरिया जिसमें झंझट चल रहा है। ये पैलेस्टाइन का ही एरिया है, ठीक है, ये पैलेस्टाइन का, और ये सब ना इजराइल का एरिया है। अभी इजराइल ये पूरा है, क्लियर। हालांकि हम हिस्ट्री पे नहीं जा रहे, ये सब पैलेस्टाइन था पहले, इस पे नहीं जा रहे। ये इजराइल के जो, ये जो गाजा का है, यहाँ पे कुछ लोग रहते हैं ना, जिसको हम बोलते हैं हमास के लोग। ये हमास वाले लोग, फ़लस्तीनी लोग हमला नहीं करते, ध्यान रखना, अटैक नहीं करते। हमास वाले ना थोड़ा सा अटैक करते हैं, इजराइल उन पर बहुत तगड़ा अटैक करता है, फ़लस्तीनी को ख़त्म ही कर देता है, समझ रहे हो। वो जगह ऑक्यूपाइड कर लेता है, घेर लेता है। मैप से समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। ये यहाँ पे कौन रहते हैं गाजा में, हमास वाले पीपल रहते हैं। क्लियर, समझ में आ गया। तो इसको लेकर के झगड़ा रहता है, समझ में आ गया। ये है इजराइल, काफ़ी पावरफुल कंट्री है, समझ में आ गया मैप से। अब आपको गाजा को लेकर के समस्या नहीं आएगी, कहाँ पर है, क्यों है, कैसे। एक जेरूसलम ये है कैपिटल, इसको लेकर के झगड़े रहते हैं। क्लियर है। अब चलता हूँ मैं एडिटोरियल पे। यहाँ तक समझ में आ गया होगा एडिटोरियल। अब मैं सेंटेंस को क्लॉज बाय क्लॉज आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है, और फिर आप समझ जाओगे। सेंटेंस थोड़ा बड़ा हो सकता है, लेकिन घबराने वाली बात नहीं है। सेंटेंस में दो पैराग्राफ लिखे हुए हैं, सॉरी इस पैरा, पैराग्राफ उसमें एडिटोरियल में दो पैराग्राफ लिखे हुए हैं। पहले पैराग्राफ में क्या-क्या हो रहा है अभी और इसका क्या-क्या समाधान हो सकता है, क्या-क्या करना चाहिए, ये दो चीज़ें लिखी होती हैं बस सिंपली, यही है एडिटोरियल का मीनिंग। क्लियर? चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। टू वीक्स आफ्टर, दो हफ्ते बाद, टू एक आपका कार्डिनल एडजेक्टिव है और जिसके बाद हमेशा नाउन प्लूरल आता है, तो देखिए प्लूरल लिख गया। Clear? Two weeks after abstaining, अब आफ्टर के बाद एब्सटेनिंग, एब्सटेन का मतलब तो गिव अप करना होता है, छोड़ना होता है, परहेज करना होता है। क्लियर? अब ये कहना क्या चाह रहा है कि ये आफ्टर एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद जो भी वर्ब आएगी वो इसकी आईएनजी फॉर्म आएगी, इसलिए इसमें आईएनजी फॉर्म आ गई। समझ में आ गया? जेरंड फॉर्म आ गई, क्यों आई, क्लियर हो गया।
दो हफ्ते बाद एब्सटेनिंग मतलब परहेज करते हुए, दूरी बनाते हुए, फ्रॉम किस चीज़ से, आ यूएन जनरल असेंबली, यूएनजीए शॉर्ट में बोल दिया है, एंड जनरल असेंबली से दो हफ्ते दूरी बनाते हुए कुछ नहीं बोला। किसकी बात चल रही है देखते हैं। रेजोल्यूशन दैट कॉल्ड फॉर, आह्वान किया गया रेजोल्यूशन से, यानी यूएनजीए में जनरल जो असेंबली है वहाँ से एक रेजोल्यूशन पास किया गया, प्रस्ताव पास किया गया, ठीक है, या उसके द्वारा आह्वान किया गया। कॉल फॉर का मतलब डिमांड करना, आह्वान करना, किस चीज़ का, आ सीज फायर। सीज फायर का मतलब होता है युद्ध विराम संधि या युद्ध विराम करने के लिए आह्वान किया, कॉल की। इतना क्लियर हो गया। In the Israeli strike on Gaza, कहाँ पर इजरायली जो स्ट्राइक्स हो रही हैं, क्या हो रही हैं स्ट्राइक, क्योंकि कई सारी स्ट्राइक हुई हैं इजराइल के द्वारा। तो इजरायली जो स्ट्राइक हुई हैं किस पर हुई हैं, गाजा पर। जैसे कि मैंने मैप दिखाया था, ये वाला गाजा जो एरिया है इस पर। क्लियर। अब गाजा पे बहुत सारी क्या हुई, स्ट्राइक हुई, और रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन पास किया गया कहाँ से, जनरल असेंबली से, ठीक है। दो हफ्ते बाद दूरी बना करके, अब किसकी दूरी, ये अब यहाँ पे ये क्लॉज लगा हुआ है कॉमा, यानी कि ये सेंटेंस का क्लॉज आ गया। फिर तुम बोलोगे सर इसका सब्जेक्ट तो मालूम नहीं पड़ा, इसका सब्जेक्ट है इंडिया। क्या है, इंडिया। अब देखो मैं इसे थोड़ा सा ना रब कर देता हूँ तो आपको ज़्यादा विजिबल होगा और ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए अगर आपने ट्वेल्थ में इलेवेंथ में आपने ना वो सीखे होंगे क्लॉज या फिर सिंथेसिस, अगर आपने अच्छे से सीखे ना तो ये समझना एडिटोरियल को काफ़ी सरल हो जाता है। ये हो गया सेंटेंस यहाँ तक। अब मैं यहाँ पे सेंटेंस को हाईलाइट करता हूँ। इन्होंने बोला इंडिया, यानी इंडिया ने अवॉइड किया था, एब्सटेनिंग किया था जनरल असेंबली से, ठीक है, फिर आह्वान किया सीज फायर के लिए। किसके लिए, इजराइल ने जो किस पे किया, गाजा अटैक, गाजा पे जो अटैक किया है या फिर उस पर स्ट्राइक किए हैं, उस पर सीज फायर के लिए, उसके विराम करने के लिए युद्ध को आह्वान किया, कॉल की या डिमांड की। कॉल फॉर का मतलब डिमांड होता है, काफ़ी ध्यान रखना आपको, और पेपर में कई बार आए वो फ्रेजल वर्ब है ये। आगे देखिए इंडिया वोटेड इन, एक वर्ड है वोट इन, ठीक है, वोट दिया इन, ठीक है, favour of five of six annual draft resolution at UNGA, UNGA मतलब जनरल असेंबली, ठीक है। Fourth committee that criticise Israel for increasing settlement in the occupied territories, ये यहाँ तक आ गया हमारा सेंटेंस यहाँ से, ठीक है। अब इन्होंने क्या है, अब यहाँ समझना कि इंडिया वोट इन फेवर, कि इंडिया ने फेवर किया छः में से पाँच एनुअल ड्राफ्ट बने होंगे, कोई नियम बने होंगे एनुअली, ठीक है, जो सालाना के होते हैं उसकी बात हो रही है, कोई ड्राफ्ट बने, कोई नियम बने, उस पर क्या छः में से चार पर क्या किया, फेवर किया, अपनी सहमति जताई इंडिया ने। रेजोल्यूशंस एट यूएन फोर्थ कमेटी, ठीक है, यूएनजीए जो फोर्थ, इसकी चौथी कमेटी थी जो सालाना ड्राफ्ट बनाया, उसमें से जो नियम बने ड्राफ्ट में छः में से पाँच, छः में से फाइव है, ठीक है, छः में से फाइव को सहमति जताई किसने? इंडिया ने। पहले की उसमें क्या था, क्रिटिसाइज किया गया इजराइल के लिए फॉर इंक्रीजिंग, बढ़ते हुए सेटलमेंट्स की इंक्रीजिंग बढ़ते हुए एंड सेटलमेंट करता जा रहा है कौन? इजराइल। इन ऑक्यूपाइड, ऑक्यूपाइड का मतलब घेरे हुए टेरिटरीज पर, जगह को घेर रहा है, उस पर क्या कर रहा है, सेटलमेंट कर रहा है अपना। Was in favour of Palestine's right to homes and property, ये जो फेवर हैं वो पैलेस्टाइन्स के राइट के लिए हैं। अब देखिए मैप में दिखा देता हूँ, ये जो एरिया आता है जिसको गाजा नाम है, ये पैलेस्टाइन का ही एरिया है। ये ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहा है ना, सब पैलेस्टाइन ही है, और ये सब क्या है आपका इजरायली है। समझ में आ गया? यानी कि ये पे हम इसमें कौन रहते हैं, हमास के लोग। जैसे ही अटैक करते हैं, तगड़ा अटैक करता है, उसको गायब करते हैं, बोलो हटिए अब मेरी जगह हो गई है, अब मैं रुकूंगा, ठीक है। इसके पीछे भी कई सारे कारण हैं, हम इस पर नहीं जा रहे कि क्या कारण है, फिलहाल तो मैं आपको मैप के जरिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अच्छा, समझ में आ गया। तो ऑक्यूपाइड जो एरिया है उस पर कब्जा कर लेता है, सेटलमेंट कर लेता है। अभी जो नियम पारित किए गए या नियम ड्राफ्ट बनाए गए हैं उसमें पैलेस्टाइन के राइट की, होम की, प्रॉपर्टी की बात हो रही है, इसके फेवर किया गया पैलेस्टाइन को। क्लियर। आगे देखिए, सपोर्टेड एंड सपोर्टेड, सपोर्टेड का मतलब हेल्प की गई है, मदद की गई है, ठीक है, सपोर्ट किया गया है। UN refugee and works agency operating in Gaza की सपोर्ट किया है। यूएन रिफ्यूजी, यहाँ पे जितने रिफ्यूजी आए हुए हैं यूएन, यूएन के अंडर कंट्रोल में या फिर सपोर्ट के लिए या मदद मांगने जो भी आए हैं, ठीक है, जितने भी वर्क्स एजेंसी हैं काम कर रही हैं उनको ऑपरेटिंग इन गाजा, गाजा में जो भी काम कर रही हैं वो सपोर्ट कर रही हैं फिलिस्तीन के और इसराइल से बोल रही हैं कि आप इसे बंद कीजिए अटैक करना, ठीक है। समझ में आ गया सेंटेंस। सेंटेंस में कई सारी बातें लिखी हुई हैं, ये आपको समझनी पड़ेगी बहुत पेशेंस के साथ, और ये मैप से ही ज़्यादा अच्छा समझ आएगा, इसलिए मैंने आज मैप को लेना उचित समझा या जस्टिफाई समझा। अब मैं अगले सेंटेंस को ले लेता हूँ, क्लियर है, आप ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, ये देखिए, the official explanation of the boards as routine affirmation of India's traditional policy has only added to confusion over the government's stand on the crisis. Officially जब एक्सप्लेनेशन मिली, उसे एक्सप्लेन किया गया ऑफ बोर्ड्स की जो बोर्ड दिए गए हैं एज अ रूटीन, जैसे कि रूटीन का मतलब वो जैसे मान लीजिए यूएन में कोई कहीं यू मान लीजिए देश में दुनिया में कहीं भी झंझट हो जाता है, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, तो वो यूएन में जा कर के समस्या सॉल्व की जाती है। तो जैसे नॉर्मली बोर्ड दिए जाते हैं वैसे ही नॉर्मली बोर्ड दिए गए। अफर्मेशन कंफर्म करने के लिए इंडिया का ट्रेडिशनल पारंपरिक तौर पे जो पॉलिसी रहती है इंडिया की, हैज़ ओनली द एडेड, उसने इंडिया के जो ट्रेडिशन है, जो ट्रेडिशनली पॉलिसी है, ट्रेडिशनल पॉलिसी है, उसने केवल और केवल कंफ्यूजन क्रिएट किया। क्लियर है?
उसने क्या किया है, इंडिया की ट्रेडिशनल पॉलिसी है, उसने केवल और केवल कन्फ्यूजन क्रिएट किया, लोगों को समझ नहीं आई कि इंडिया का स्टैंड क्या है। Over governments stand on crisis, की जो क्राइसिस चल रहा है फिलिस्तीन और इजराइल का जो झगड़ा चल रहा है, ये वाला क्राइसिस, इसको क्राइसिस बोलेंगे, उस पर इंडिया का क्या स्टैंड है, इंडिया की गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है, क्या चाहती है इंडिया की गवर्नमेंट कि ये रुकना चाहिए या नहीं, नहीं रुकना चाहिए, ठीक है। और रुकना चाहिए तो किसका सपोर्ट कर रहा है इंडिया, इजराइल का या फिलिस्तीन का। क्लियर, समझ में आ गया सेंटेंस का मीनिंग। अब मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ आगे। अब ये वाला सेंटेंस देखिए क्या कहना चाहता है कि इट्स एक्सप्लेनेशन ऑफ वोट, यानी वोट की जब एक्सप्लेनेशन हुई इन द ओरिजिनल यूएनजीए में, यूएन जनरल असेंबली की बात हो रही है, रेजोल्यूशन जो पास, पास, पास हो रहे थे या वोट दिए जा रहे थे, उसमें जब एक्सप्लेनेशन की गई इन अक्टूबर, अक्टूबर के महीने में सेड कहा क्या गया था, देखिए क्या कहा गया था कि India could not vote for resolution, India vote के, इंडिया जो है रेजोल्यूशन के लिए वोट नहीं कर सकेगा या कर सका, दैट की it did not include explicit, explicit का मतलब था स्पष्ट, कंडेमनेशन, अगर वो स्पष्ट रूप से कंडेमनेशन नहीं कर रहा है या बता नहीं रहा है किसके फेवर में है, तो वो वोट भी नहीं कर सकता। Of the October seven attack by Hamas, कि हमास के द्वारा जो अटैक किया गया था, हमास समझ गए ना, गाजा में रहने वाले लोग हैं कुछ या फिर आतंकवादी हैं ऐसा बोल सकते हैं, जो अटैक करते हैं, फिर उससे फिलिस्तीन को ही नुकसान होता है। तो ये बोला गया कि हमास के द्वारा अटैक किया गया, तो इंडिया से पूछा गया आप किसको फेवर कर रहे हो, क्या इसका कंडेमनेशन कर रहे हो नहीं कर रहे हो, ये सारी चीज़ें वो स्पष्ट रूप से इंडिया नहीं बोला। जब नहीं बोला कि तो बोला गया कि आप इसमें क्या नहीं कर सकते, वोट नहीं कर सकते, आप स्पष्टवादी बनिए, स्पष्ट रूप से कहिए। क्लियर सेंटेंस। अब देखिए सेंटेंस क्या कहता है, देखो कि हाउ एवर, हाउ एवर का मतलब था हालांकि, नन ऑफ द सिक्स यानी छः में से कोई भी नहीं, ध्यान रखना छः में से कोई भी नहीं, ये छः रेजोल्यूशन थे उनमें से एक भी रेजोल्यूशन को, ठीक है, एक भी नहीं, including one in which India abstain, उसको भी शामिल किया गया। जैसे मान लीजिए पहले छः रेजोल्यूशन पास किए गए थे, छः में से पाँच में इंडिया ने फेवर किया था, तो क्या बोलना चाह रहा है उनमें से कोई भी नहीं, या और जिसमें इंडिया बच भी गया था, अपने आप को बचा रहा था, देखो एब्सटेन किया, ठीक है। डेट डिस्कस इन्वेस्टिगेशन, वो डिस्कसेस किए जाते हैं इन्वेस्टिगेटिंग के लिए, इजराइल फॉर राइट, इजराइल के जो अधिकार हैं, वायलेशन यानी अधिकारों का उसने उल्लंघन किया, actually refer to the October seven attack, ये हमास के द्वारा जो अटैक किया गया था ना, उसकी वजह से, उसकी वजह से ये क्या किया गया था, इन्वेस्टिगेटिंग की गई, इस पर डिस्कस किया गया, डिस्कस चला काफ़ी, जो भी राइट्स थे क्या उसने उल्लंघन किया है या नहीं किया है इजराइल ने, ये सारी बातें। फिलहाल तो इंडिया जो किसी का भी सिंपल सी बात अगर हम करें तो इजराइल का फेवर कर रहा है। उसकी वजह है कई सारे केस हैं, क्योंकि इजराइल ने भी इंडिया की मदद करी थी जब पाकिस्तान से युद्ध चला था, ऐसा कुछ था लास्ट पहले 1947 के बाद जो भी युद्ध हुआ है ना, तब पाकिस्तान से, तब इंडिया ने, तभी इजराइल ने क्या किया, सपोर्ट करी इंडिया की जब पाकिस्तान से युद्ध चला था, कोई भी देश आगे नहीं आया था, इसलिए इंडिया भी इजराइल को कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहा है। These were instead, instead, instead का मतलब है के बजाय, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल मतलब सेम, क्लियर। रेजोल्यूशन का मतलब प्रस्ताव, नियम, that India have voted before, इसीलिए इंडिया ने पहले वोट दिए थे। And neither India nor any other country at fourth committee deliberations proposed amendment, ठीक है, अमेंडमेंट्स। एक वर्ड मैं आपको बताता हूँ, ये कमेटी जो लिखा हुआ है ना, इसकी स्पेलिंग बहुत बार पूछी जाती है और पूछी जाएगी, आप ध्यान रखें, double M I double T double E, इस तरह से याद रखें, दो एम है, दो टी है, दो ई है, क्लियर। अब सुनिए पूरे सेंटेंस का मीनिंग और मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जितने भी प्रस्ताव, जैसे छः प्रस्ताव थे जिसमें से पाँच में फेवर किया था पहले इंडिया ने, अभी छः की छः की बात चल रही है, उसमें पहले तो इंडिया ने दोबारा भाग नहीं लिया चौथी कमेटी में, उसके बाद और किसी कमेटी ने भी भाग नहीं लिया, भाग लिया गया और जिसने भी लिया होगा किसी ने भी अमेंडमेंट की उसमें बात नहीं की, जो जैसे भी रेजोल्यूशन थे उनको वैसे ही रखने दिया गया एज it, उसमें कोई फेरबदल या कोई अमेंडमेंट या कोई संशोधन करने की बात नहीं रखी गई। क्लियर है ये वाला सेंटेंस? अच्छा, अब मैं ये वाला सेंटेंस हाईलाइट करता हूँ, आपको और समझ में आएगा। The Israeli envoy in fact, यानी कि वास्तव में, demand a rejection of the anti Israel resolution as they did not certain references to the current situation. अब सेंटेंस का मीनिंग क्या है कि इजरायली एनवॉय, एनवॉय मतलब जो दूत वगैरह होते हैं ना, एम्बेसडर वगैरह जिसको हम बोलते हैं, हालाँकि एम्बेसडर तो इंग्लैंड के लिए होते हैं, हम या और बाकी देशों के एनवॉय होते हैं। इन्होंने वास्तव में डिमांड करी थी रिजेक्शन की एंटी इजराइल रेजोल्यूशन की, जो छः रेजोल्यूशन थे उसमें तो सभी एंटी इजराइल थे वो, यानी कि इजराइल का विरोध कर रहे थे, उन रेजोल्यूशन को रिजेक्ट करने की मांग करी थी किसने, इजराइल के एनवॉय ने। They did not certain references to the current situation, और जबकि वो करंट सिचुएशन जो अभी की है उससे रिलेटेड नहीं थे या उसको रेफरेंस नहीं कर रहे थे, फिर भी उन्होंने क्या किया, डिमांड की इन्हें क्या किया जाए, खारिज किया जाए। जाहिर सी बात है हर देश क्या करेगा, खारिज ही करेगा अपने अगर उसके देश से संबंधित है तो।
क्लियर है? आगे देखिए, क्यूबा आर्ग्यूड, क्यूबा ने आर्ग्यू किया, बहस की कि resolutions were imported to vote for, resolutions को वर टू इम्पोर्टेंट कि जितने भी रेजोल्यूशंस हैं, जितने भी नियम हैं या जो भी हैं रेजोल्यूशन, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वोट देने के लिए। लेकिन that they also did not certain references to more than 11,000 Palestine killed. Clear, यहाँ तक समझ में आ गया? यानी कि ये कहना चाह रहा है कि मैं फिर से बता देता हूँ, क्यूबा ने आर्ग्यू दिया या तर्क दिया कि रेजोल्यूशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है वोट देने के लिए, लेकिन they did not certain references, लेकिन जितने भी रेजोल्यूशंस बनाए गए हैं वो ज़रूरी नहीं है ग्यारह हज़ार फ़लस्तीनी मारे गए हैं, इस बारे में जिक्र ज़्यादा नहीं होगा उसमें, इंक्लूडिंग चार हज़ार बच्चे भी मारे गए हैं और बहुत सारे लोग डिस्प्लेस हुए हैं, नियरली वन मिलियन यानी दस लाख लोग डिस्प्लेस हो गए हैं, एक जगह से दूसरे देश चले गए होंगे अपनी जान बचाने के लिए, कुछ ना कुछ किया हुआ है, उसके बारे में यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, जिक्र किया हुआ है। ठीक है, अब आगे देखिए क्या कहना चाहता है sentence. India did not propose, कोई भी प्रस्ताव नहीं रखा संशोधन का इंडिया ने, नॉर, ध्यान देना, nor did any Indian diplomat speak, और अमेंडमेंट के विषय में कोई भी इंडियन डिप्लोमेट या कोई भी लीडर कुछ भी नहीं बोला है। ध्यान देना, नॉर से बना हुआ सेंटेंस है, जब भी नॉर से सेंटेंस बनता है तो सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आती है, ये इंटरोगेटिव नहीं बना, क्या बना है, इन्वर्जन केस है। ध्यान देना, इसके बाद फुल स्टॉप आता है, ना कि क्वेश्चन मार्क, ये भी ध्यान देना, देखो यहाँ के लगा हुआ है। क्लियर, यानी कि इंडिया ने अमेंडमेंट की कोई बात नहीं की है और ना ही कोई डिप्लोमेट इस विषय में बोला है। हालांकि ऑल्दो का मतलब हालांकि a lengthy explanation may be expected, एक लंबी चौड़ी एक्सप्लेनेशन उम्मीद की जा सकती है, मिलने वाली है जब resolutions are put to the vote by the U N G A, U N G के द्वारा अगले महीने जो रेजोल्यूशन की लिस्ट आएगी ये सामने रखी जाएगी वोट के लिए, उसमें लंबी चौड़ी एक्सप्लेनेशन आएगी। By which time more of Gaza, ठीक है, जिसके द्वारा मोर ऑफ गाजा, गाजा के बारे में वुड हैव बीन फ्लैटन, जिसके बारे में बोल दिया जाएगा कि गाजा तो एकदम फ्लैट कर दिया गया, छीन लिया गया, उस पर कब्जा कर लिया गया, एकदम ये समझिए गाजा खत्म हो एक तरीके से, ये कहना चाह रहा है। क्या हो जाएगा, गाजा तब तक खत्म हो चुका होगा। इसलिए क्या है, लंबी चौड़ी एक लिस्ट आने वाली है जिसमें बहुत कुछ बातें की जाएंगी, ये उम्मीद की जा सकती है। हालांकि इंडिया के ना तो किसी डिप्लोमेट ने, किसी ने भी कुछ भी नहीं कहा है। आगे देखिए, at a time when every day count, एक एक दिन काउंट हो रहा है। न्यू दिल्ली अपीयर्स अनविलिंग, नई दिल्ली यानी कि इंडिया अनविलिंग है, अनिच्छुक है, टू एग्जर्ट का मतलब कोशिश करने में खुद ही, टू मेकिंग अ डिफरेंस, कि कोई भी किसी भी टाइप का वो डिफरेंस, ठीक है, करता हुआ इसराइल के साथ कैसा भी दिखाई नहीं दे रहा है। फिलहाल जो चल रहा है वैसे चल रहा है, इंडिया कुछ नहीं कह रहा।
सेंटेंस हमारा ये लीजिए। आगे देखिए, ट्रू सच में, द गवर्नमेंट कंटिन्यू, जो गवर्नमेंट है लगातार, to hold its traditional stand on the support for Palestine cause and two state solution which it reaffirm, सुनिश्चित करते हैं during the recent India US two plus two ministerial meeting. अगर मैं यहाँ तक का क्लॉज एक्सप्लेन करूँ तो क्या है, सच में इंडिया लगातार होल्ड करे हुए ट्रेडिशनल स्टैंड है उसका कि सपोर्ट किसको कर रही है अभी पता नहीं चल रहा है। सपोर्ट फॉर पैलेस्टाइन कॉज, उसका कारण टू स्टेट सॉल्यूशन, दो state solution which which it reaffirm, reaffirm करना सुनिश्चित करना। During the recent Indian US की अभी बायलैटरल मीटिंग हुई थी टू प्लस टू मिनिस्टीरियल, या दो वहाँ के दो अपने इंडिया के मिनिस्टर रहे होंगे, ठीक है, उनमें क्या हुआ, डिस्कशन हुआ या बातचीत हुई। And that it stands by Israel with zero tolerance for terror attack, ठीक है। अब ये कहना क्या चाह रहे हैं कि वहाँ पे जब डिस्कशन हुआ मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री तौर पर बातचीत की गई तो स्टैंड क्या था इंडिया का इजराइल के, विद जीरो टॉलरेंस की बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा फॉर टेरर अटैक्स, यानी टेरर अटैक किए जा रहे हैं उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इंडिया ने ऐसा बोल दिया। अब टेरर अटैक तो किसी ने हमास ने किया है, क्लियर है ना, तो टेरर अटैक हो रहा है, अगर बदले में कोई कर रहा है तो वो चीज़ अलग हो सकती है। फिलहाल इंडिया का कोई इस तरह से स्टैंड नहीं है जो कि क्लियरली किसी को समझ में आए। आगे देखिए, हाउएवर, हालाँकि it has not join the call for the ceasefire और explicitly ask for, ask for कहना, ठीक है, and, and to strike on civil, civilian target, कि हालाँकि ये ज्वाइन जब ज्वाइन नहीं किया कॉल फॉर, कॉल फॉर का मतलब डिमांड, यानी सब लोग डिमांड कर रहे थे सीज फायर की, उसमें इंडिया ने ज्वाइन नहीं किया, और एक्सप्लिसिटली का मतलब स्पष्ट रूप से डिमांड नहीं की गई थी कि ख़त्म करने के लिए इजराइल स्ट्राइक जो की जा रही है सिविलियन टारगेट को या सिविलियन लोगों को टारगेट किया जा रहा है, आम लोगों को, उसका कोई फेवर नहीं किया या ज्वाइन ही नहीं किया इंडिया ने। वेयर इजराइल क्लेम्स, इजराइल दावा करता है it is hunting for Hamas fighters and searching for hostages, कि जितने भी हमास के जो लोग हैं, हमास के जो फाइटर हैं, उनको ढूंढ ढूंढ के उनको ख़त्म करने की वो कोशिश करेगा, जो फाइट करते हैं, दंगा करते हैं फालतू में, उनकी बात कर रहा है। नॉर हैज, देखो फिर से क्या है ये आपका इन्वर्जन केस है। नॉर हैज, देखो नॉर के बाद क्या आ गया आपका हेल्पिंग वर्ब आ गया, फिर सब्जेक्ट, ठीक है। Nor has named Hamas for terror attack Or change India Indian law as the Israeli ambassador to India called for designate Hamas as a terror group. कि देखिए आगे देखिए, मैं सेंटेंस को दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ, समझ में आ जाएगा। नॉर हैज ने इट नेम्ड हमास, हमास का नाम ले गया फॉर टेरर अटैक के लिए। Change Indian law, Indian law में जो बदलाव हुआ है, as the Israeli ambassador to India called for, Israeli ambassador ने क्या किया, डिमांड करी designate Hamas as a terror group, कि उन्होंने जो एम्बेसडर हैं इजरायली, उन्होंने ऐसा बोला कि हमास एक टेरर ग्रुप है, लेकिन इंडिया ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। इंडिया ने बिल्कुल शांत है, इंडिया किसी को भी अभी कुछ नहीं कह रहा, इसलिए सब लोगों को लगता है कि इंडिया एकदम शांत है और जो भी वो बोलता है वो समझ में नहीं आता क्या कह रहा है, क्योंकि किसी का फेवर कर ही नहीं रहा है सही से स्पष्ट रूप से वो, और ना ही किसी पे क्या बुरा बोल रहा है। More than a month after Israeli reprisal, कि एक महीने से भी ज़्यादा हो गया बदले वाला, बदला लेते हुए या शुरू किया हुआ बदला लेना एक महीने से भी ज़्यादा हो चुका है। The government must explain its position on conflict, कि गवर्नमेंट को अब उसकी पोजीशन क्या है कन्फ्लिक्ट को लेकर के वो एक्सप्लेन करे। Including where if anywhere, कहीं भी India could play a role alleviating the situation, अगर इंडिया कहीं भी एलिविएट कर सकता है, सिचुएशन ख़राब हो रही है तो उसको सही करने में कर, सही कर सकता है, सुधार सकता है, इम्प्रूव कर सकता है, तो वो अपना स्टैंड एक्सप्लेन करे। क्लियर। फिलहाल इंडिया ने कुछ एक्सप्लेन तो किया नहीं है, उसका स्टैंड क्या है इन सारी चीज़ों को लेकर के, तो ये कहा जाता है कि इंडिया क्या करे, इंडिया की गवर्नमेंट एक्सप्लेन करे सारी चीज़ें। The upcoming voice of global south की जो आवाज़ें आ रही हैं या कहा जा रहा है जी ट्वेंटी वर्चुअल समिट में present the opportunity to articulate, articulate मतलब स्पष्ट रूप से, option for ending the violence, कि जी ट्वेंटी जब वर्चुअल समिट होगी उसमें स्पष्ट रूप से अपॉर्चुनिटी मिल सकती है या लोग बोल सकते हैं कि जो वायलेंस हो रहा है अभी ना उसको क्या किया जाए, ख़त्म किया जाए। Recovering Israeli hostage as well as post conflict scenario for Gaza Palestinians, कि रिकवर किया जाए जो हॉस्टेज किया है या उग्रता दिखाई है इजराइल के द्वारा, और उसकी जो असर होने वाले हैं किस पर, फिलिस्तीनी पर या फिलिस्तीनियन लोगों पर, गाजा पर, उसकी सिनेरियो कर को उसको रिकवर करना है, ठीक करना है। आखिरकार इंसान तो वो भी है, ऐसा थोड़ी सबको मार दोगे। क्लियर। आगे लास्ट सेंटेंस है, ये क्या कहता है देखिए, India's voice once known for being forceful and balanced on such issues Must not be replaced by expedient silence. ये सेंटेंस कह रहा है, देखिए ये कहना चाह रहा है जो इंडिया की आवाज़ है ना, इंडिया हमेशा फेवर करता है शांति के लिए, ठीक है। India's voice once known for being forceful, कि फोर्सफुल रहता है या सपोर्ट करता है, ठीक है। And balance on such issue, और ऐसे जो मुद्दे चल रहे हैं लड़ाई झगड़े वाले, इनको बैलेंस करने की कोशिश करता है। आगे बोला गया है कि यहाँ से India's voice must not be replace, India की जो आवाज़ है ना रिप्लेस नहीं की जा सकती बाय एन एक्सपीडिएंट, मतलब तेज़ी से साइलेंट अगर कहीं रह रहा है तो कोई ना कोई वजह रही होगी, तो ऐसा ना समझें कि वो शांत बैठा हुआ है इंडिया, कुछ ना कुछ कहेगा ज़रूर। हो सकता है अगर इंडिया की वजह से अगर ये मैटर सॉल्व हो रहा है तो इंडिया ज़रूर बोलेगा। क्लियर? फिलहाल ये था आज का एडिटोरियल, कैसा लगा और मुझे ज़रूर कमेंट करें, और जो मैंने आपको क्वेश्चंस दिए हैं उसे सॉल्व करें। आपकी बुक ऐप कैसी थी, इसमें कितनी याद थी आपको, ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मैं जो बुक अभी लिखने वाला लिख रहा हूँ और थोड़ी सी रह गई है, उसे जैसे ही मैं कंप्लीट करता हूँ मैं आप सबके लिए दूंगा, ठीक है। वो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.